हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने channel S J Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी हम बनाने जा रहे हैं नाश्ता, बहुत हल्का फुल्का सा, कम तेल वाला। सबकी डिमांड है आज ये वाला नाश्ता करने की तो मैंने सोचा चलो बना देते हैं। तो हमने लिया है प्याज, टमाटर, नींबू, अदरक, कड़ी पत्ता और एक हरी मिर्च। हरी मिर्च क्या लाल हो गई है वो थोड़ा सा मूंगफली के दाने हैं थोड़े से और थोड़े से हैं मटर के दाने। तो थोड़े से हमने मटर लिया है, फ्रोज़न मटर है। और अभी हम क्या करेंगे, प्याज काट लेंगे। प्याज हम इस तरह से लंबे पीस में काटेंगे। कभी कभी थोड़ा सा डिफरेंट बनता है, कभी ये रेसिपी बनती है बिना प्याज वाली, और आज मैं प्याज वाली बनाऊंगी जो हेल्दी भी है और नो मसाले वाली है, बिल्कुल मसाले ज़ीरो हैं। तो उसके लिए अभी हम तो तैयारी कर लेते हैं पहले, फिर आपके साथ में शेयर करते हैं हम क्या बना रहे हैं, थोड़ा सा सस्पेंस। तो अभी हमने प्याज काट लिया, कद्दूकस लिया है, अदरक को भी हरी मिर्च काट ली और प्याज इसको टमाटर को भी हम काट लेंगे इस तरह से। एक बड़ा टमाटर लिया, अगर इसमें और सब्जियां डालना चाहो तो आप और सब्जियां भी डाल सकते हो। मैं मैंने सिर्फ यही सब्ज़ी डाली है। डिमांड थी कि थोड़ी सी अच्छी हेल्दी वाली, लेकिन कम मसाले वाली, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और गर्मियों में जितने कम मसाले वाली सब्जियां खाओ वो ज़्यादा अच्छी हैं, क्योंकि इस वक्त तो गर्म में बहुत दिमाग ख़राब कर रखा है। तो अभी तो हम सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं, काट लेते हैं और ये हमारी सब्जियां इस तरह से थोड़ा सा कट हो गई हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बता ही देते हैं, तो हम बनाने जा रहे हैं साबूदाना की खिचड़ी। साबूदाना की खिचड़ी जैसे ज़्यादातर व्रत में बनती है, नवरात्रि में बनती है या कोई भी व्रत हो लोग पसंद करते हैं, और कभी-कभी बच्चे ना ब्रेकफास्ट में पसंद करते हैं। इसको कभी भी आप खा सकते हो। तो ये साबूदाना मैंने भिगोया था, बस पाँच मिनट के लिए धो के रख दिया था। और अभी हम क्या करेंगे, गैस जला दिया है मैंने, कढ़ाई रख दी है। तो कभी-कभी ऐसे नाश्ते भी खा लेने चाहिए, पूड़ी पकौड़ी और इन सब चीज़ों से थोड़ा सा हटके कभी इस तरह से भी नाश्ता। बहुत दिनों के बाद ये आज मैं बना रही हूँ खिचड़ी साबूदाने की, जो कि डिमांड हुई है मेरे घर में कि हल्के नाश्ते बनाए जाएं। तो हमने थोड़ा सा तेल डाल दिया है और अभी मूंगफली है ना, इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली हमने थोड़ी सी ज़्यादा ली है तो मूंगफली अच्छी लगती है, सेहत के लिए भी अच्छी होती है। और मूंगफली हमारी जो है भुन गई हैं, अभी हम इनको निकाल लेंगे। तो अभी हम इसी कढ़ाई में तेल और डाल देंगे, थोड़ा सा तेल हम और इसमें डाल देंगे।
बहुत ज़्यादा घी तेल की ज़रूरत नहीं होती। और ये थोड़े से हमने चार पांच बादाम भी, इनको भी हमने थोड़ा सा डाल दिया था। गर्मी में बादाम है ना थोड़ा सा अच्छे रहते हैं सेहत के लिए, लेकिन ज़्यादा बादाम हो जाते तो भी नुकसान भी कर जाते हैं। तो अभी हमने उसी कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा तेल। घी भी डाल सकते थे लेकिन घी नहीं डाला, क्योंकि होता है ना कि हर कोई घी पसंद नहीं करता है, तो इसलिए मैंने इसमें रिफाइंड से मैंने बनाया है। और बट ये खिचड़ी जो है ना घी से बनती तो और ज़्यादा अच्छी लगती है। तो अभी हमने डाल दिया है जीरा, इसमें खड़ा जीरा डाल दिया है और राई डाल देंगे, जिसको कहते हैं सरसों। तो सरसों दाने हैं ना, राई, इसको भी हमने डाल दिया है थोड़े से। और अब हम डाल देंगे इसमें जो मिर्च हमने एक काट करके रखी थी, मिर्च डाल दिया है, प्याज डाल दिया है। तो प्याज भी अभी हम थोड़ा सा सुनहरा होने तक, हल्का सुनहरा होने तक भूनेंगे, बहुत ज़्यादा इसको डार्क नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। और प्याज भी हमारे लगभग हो गए हैं। तो ये नाश्ता ना मज़ा आ जाता है खा के, सच में बहुत अच्छा लगता है। तो अभी अब हम हींग डाल देंगे, थोड़ी सी हमने हींग डाल दिया है, हींग से थोड़ी सी खुशबू आ जाती अच्छी सी। तो अभी हमने हींग डाल दिया है थोड़ी। और प्याज हमारे अलग-अलग से हो गए हैं, बिल्कुल लच्छे वाले हैं। तो हमने आलू भी काट करके रखी थी, तो आलू भी हमने डाल दिया है। तो दो बड़ी आलू भी हमने इसमें छोटे-छोटे पीस में करके डाल दिया है। तो हमने थोड़ी सी सब्जियां इस तरह से डाली हैं। और कड़ी पत्ता क्योंकि सूखा हुआ है ना, तो इसको कड़ी पत्ता को हम बाद में डालेंगे, पहले डाल देते तो ये जल जाता, इसका फ्लेवर नहीं आता इतना अच्छा। तो अभी हमने आलू के साथ में बाद में डाल दिया है। अभी इनको हम थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं और डाल देंगे थोड़ा सा हम इसमें नमक। तो नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसको अच्छे से हम चला देंगे, मिक्स कर देंगे नमक और आलूओं को। इसके साथ में अगर आप बहुत सी सब्जियां डालना चाहो तो भी डाल सकते हो, पर मैंने ज़्यादा बहुत सब्ज़ी नहीं डाली थी। तो अभी हम डाल देंगे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद टमाटर और अदरक, एक बड़ा टमाटर जो है उसको भी डाल दिया छोटे पीस में कट के। और अद्दू जो है ना अदरक है ना कद्दूकस करके उसको भी हमने डाल दिया घिस के। तो अभी इनको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इनको ढक देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हम बनाएंगे क्योंकि पानी पड़ना नहीं है, तो लो फ्लेम पे बनाएंगे जिसमें आलू ना हमारी गल जाए। पता नहीं क्यों आजकल जैसे आलू वैसे तो गर्मियों में बहुत जल्दी गल जाती है, बट आजकल आलू पता नहीं किस तरह की आ रही तो इतनी अच्छी नहीं गलती है, इतनी बढ़िया सी जल्दी, वरना बहुत जल्दी दो मिनट में आलू गल जाती है। तो अभी हम देख लेते हैं कि हमारी आलू गली हैं या नहीं। अभी हमें लगता है थोड़ी सी कसर अभी है, क्योंकि साबूदाना ना, साबूदाना में तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मेन होता है आलू हमें पकाना। तो हमने आज आलू वाली बनाई है।
अभी हम इसको बस एक मिनट के लिए और ढक दिए थे। अब हम फिर से देख लेते हैं कि आलू हमारी पक गई हैं। शायद एक मिनट में पक गई हैं क्योंकि बहुत हल्की सी रह गई थी। तो अभी इनको देख लेते, थोड़ा सा मसाला नीचे लगने भी लगा है कि चाहे जितनी भी धीमी आँच हो, लेकिन फिर भी कभी-कभी हो जाता है। तो अच्छे से हमारे आलू टमाटर गल गए हैं। अब हम डाल देंगे मटर। मटर हमारा फ्रोज़न वाला है क्योंकि पहले से पका हुआ होता है, इसलिए इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर कच्चा है तो उसको बॉयल कर सकते हो, या तो टमाटर और आलूओं के साथ में डाल सकते हो तो वो पक जाता अगर कच्चा होता है। और अब हम इसी टाइम पे डाल देंगे साबूदाना। साबूदाना धुला हुआ रखा था, खिला खिला सा है, एक एक साबूदाना अलग हो जाता है। तो ये छोटा वाला ही साबूदाना था न, रखा हुआ था साबूदाना, तो मैंने इसी का बना दिया। और खिचड़ी ना बड़े साबूदाना की बनती है तो और ज़्यादा खिली खिली से बनती हैं, बट कोई नहीं, कम तेल में भी खिली खिली सी अच्छी सी हमारी बन जाएगी खिचड़ी साबूदाना की। और अभी हमने डाल दिया है इसमें मूंगफली जो हमने फ्राई करके रखे थे ना, मूंगफली भी डाल देंगे इसमें साथ में। और बस मसाले हम इतने डालेंगे क्योंकि मिर्ची हमने एक ही हरी डाली थी, थोड़ा सा हमने लाल मिर्च डाल दिया और ज़रा सा एक चुटकी हमने डाल दिया इसमें गरम मसाला। बस सिर्फ ये दो मसालों से हमने ये बनाई है। और फ्रेंड ये बहुत ज़्यादा हेल्दी बनी, बहुत बढ़िया सी, इतनी अच्छी चटपटी सी बनी है कि सभी को खाकर इसका मज़ा आ गया। तो एकदम खिली खिली सी हो जाती है और ज़्यादा देर इसमें पकने में भी टाइम नहीं लगता है, तो ये फटाफट दो मिनट में तैयार हो जाती है इस तरह से। बस आलू गलने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगा, बाकी तो नहीं, बस फटाफट से हमारी ये खिचड़ी हो गई साबूदाना की तैयार। तो अभी सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे हरी धनिया। तो ये देखो एक एक जैसे ना खिला खिला सा हमारा एकदम साबूदाना हो गया है, सब अलग अलग से हो गए हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी हेल्दी खिचड़ी। तो फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना। जो लोग हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को फुल वॉच करना। तो अभी हमने डाल दिया है धनिया पत्ती और अब डाल देंगे इसमें हम नींबू। तो आधा नींबू हमने इसमें डाल दिया है, थोड़ा सा खट्टा थोड़ा सा तीखा चटपटा सा नाश्ता हमारा आज का हो गया है तैयार, बढ़िया सा। तो ये हमारी हो गई साबूदाने की खिचड़ी तैयार। और मिलेंगे अब एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय। एंजॉय करिए मेरे वीडियोस फ्रेंड्स, फुल वॉच करिए और सपोर्ट करिए। तो ये साबूदाना की हेल्दी खिचड़ी सब्जियों वाली।